Yeah, so hello everyone, Hitesh here and today we're gonna talk about the movie called Code 8 जो कि आई थी सन 2019 में। इसका सेकंड पार्ट भी हाल ही में रिलीज हुआ है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इन दोनों को एक सीरीज की तरह ही एक्सप्लेन किया जाए। तो अभी इसका फर्स्ट पार्ट है जहां पर हम स्टोरी देखने वाले हैं अमेरिका के लिंकन सिटी की, जिसके अंदर साइकी नाम का एक ड्रग जो कि पूरी तरीके से समाज को एक अंधेरे कुएं की तरफ ले जा रहा है। हालांकि कहानी प्रेजेंट टाइम की है, मगर कुछ सुपर पावर्स की मदद से इंसानों ने शहर और इसी के साथ टेक्नोलॉजी को बहुत ज्यादा डेवलप कर लिया है। एंड साईफाई और सुपर हीरोज मूवी हमेशा से ही मेरी फेवरेट लिस्ट में शामिल होती है। So now without wasting any time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हम लिंकन सिटी को देख पाते हैं। वक्त है 1850 का। यहाँ पर कुछ लोगों के पास कुछ सुपर पावर्स आ गई, यानी कि कोई मैग्नेटिक फील्ड बनाकर चीजों को उड़ा सकता है, कोई इलेक्ट्रिक सामानों को तोड़ जोड़ सकता है, किसी के अंदर सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ है तो कोई सुपर फास्ट तरीके से भाग सकता है। अभी आई कहां से, कहानी में फिलहाल के लिए वो रिवील नहीं किया गया, मगर इन लोगों की खास ताकतों की वजह से शहर ने बहुत ही जल्दी डेवलपमेंट की सीढ़ियों को चढ़ते रहे। मगर इसी के चलते जो कि नॉन सुपर पावर लोग थे उन्हें भी सुपर पावर पाने की चाहत थी, तो उन्होंने पैसों के बदले एक ऐसा ड्रग लेना शुरू कर दिया जो कि उन्हें कुछ मिनटों के लिए सुपर पावर्स दे दिया करता था, जिसे निकाला जाता था खुद सुपर ह्यूमंस की स्पाइनल कॉर्ड में से, और इस ड्रग का नाम रखा गया था साइकी। और अब धीरे धीरे करके वक्त आगे बढ़ता है, शहर और टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा ही एडवांस हो चुकी होती है, और जहां पर एक सुपर ह्यूमन एक वक्त में एक काम कर पाता था, तो अब एडवांस टेक्नोलॉजी की मदद से वही काम टेन टाइम्स फास्टर हो रहा था। अब अगर इसे एक छोटे से एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाऊं तो समझ लीजिए कि कोई टूथपेस्ट की फैक्ट्री है, जहां पहले नॉर्मल इंसान अपने हाथों से टूथपेस्ट के ढक्कन लगाया करते थे, उन्हें बंद किया करते थे, तो एक सुपर ह्यूमन उन सभी दस लोगों का काम अकेला कर लिया करता था। मगर सिर्फ एक मशीन आ जाने की मदद से वो करीब दस सुपर ह्यूमंस का काम अकेली कर सकती थी, यानी कि सौ लोगों की नौकरियां गई, जिनमें इंसान भी शामिल है और सुपर ह्यूमंस भी शामिल है। मगर धीरे धीरे सुपर ह्यूमन बगावत पर उतर आए। उनका कहना था कि भाई हमारे पास में जो सुपर पावर है, आपको हमारी इज्जत करनी चाहिए, हमें काम वगैरह देना चाहिए, हम शहर की भलाई के लिए अभी तक काम में आए हैं, हमने इस पूरे शहर को इतना अच्छा डेवलप किया है। तो उनकी बात ना माने जाने पर वो लोग गुस्से में आकर लोगों को नुकसान भी पहुंचा दिया करते थे। इसी वजह से अब लोग जॉब पर रखने के लिए सिर्फ आम इंसानों को प्रेफर करते थे और सुपर ह्यूमंस को बिल्कुल ही नेगलेक्ट किया जा रहा था। और यहीं से एक्चुअल स्टोरी स्टार्ट होती है, जहां पर हम देख पाते हैं कि अब शहर में पुलिस वालों ने साइकी ड्रग्स के स्मगलर्स को पकड़ना शुरू कर दिया है। वहीं हम देख पाते हैं कहानी के लीड एक्टर कॉर्नर को, जो कि इस वक्त अपनी माँ के साथ में होता है, उसमें भी और इनफैक्ट उसकी मॉम में भी सुपर पावर्स होती है। जहां एक तरफ कॉर्नर के पास इलेक्ट्रिसिटी हैंडल कर लेने की पावर थी, वहीं उसकी मॉम जो कि चीजों को बर्फ बना दिया करती थी, मगर धीरे धीरे उसकी बॉडी पर ही उसका साइड इफेक्ट होना शुरू हो गया था, इसलिए वो बार बार जाकर गर्म पानी से हाथ धोकर आया करती थी। कॉर्नर कहता है कि अभी हमारे पास पैसे नहीं है, बिल्स भी बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं और हमारी ईएमआईज भी सर पर चढ़ते जा रही है, हमें जल्द से जल्द कोई काम ढूंढना पड़ेगा ताकि हम अपने बिल्स को चुका सकें, नहीं तो हम एक बड़ी मुसीबत में फंस जाएंगे। जहां पर मॉम कहती है कि बेटा तुम टेंशन मत लो, भगवान सब देख रहा है और सब कुछ सही होगा। अब यहाँ कॉर्नर बेसिकली एक इंटरव्यू के लिए आया तो जरूर था, मगर एक सुपर ह्यूमन के नाते कोई भी उसे एक्सेप्ट नहीं करना चाहता था और फिर उसे जाकर दिन की दिहाड़ी लगानी पड़ती है, यानी कि एक मजदूरों की जिंदगी जीनी पड़ती है, जहां पर एक घर के कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था और वहीं पर वो इलेक्ट्रिक वर्क कर रहा था कि तभी वहां पर पुलिस वाले पहुंच जाते हैं। अब यहाँ पर एक किंगस्टन नाम का पुलिस वाला है, इसका सेकंड मूवी में चलकर एक बहुत बड़ा रोल होगा। खैर ये एक स्पॉइलर है मगर इस पर्सन को याद रखिएगा। तो यहाँ पर इन पुलिस वालों का ये कहना था कि जिसके पास में भी काम करने की परमिट हो ओनली वही सुपर ह्यूमंस काम कर सकते हैं। जिन पर लेबर लोगों का कहना था कि परमिट बनाने के लिए भी तो पैसा चाहिए, अब वो पैसा भी हमारे पास में नहीं है तो आखिर हम अपनी जिंदगी को जिए कैसे। जिन पर पुलिस वालों का कहना था कि इससे हमें कोई मतलब नहीं। फिर हर किसी की टोपी उतरवा कर ऊपर आसमान में जो ड्रोन उड़ रहा था उसके थ्रू उन सभी को स्कैन करवाया जाता है जिन लोगों का भी क्रिमिनल रिकॉर्ड होता है, सिर्फ ये पता लगाने के लिए कि यहाँ पर कोई गुंडा तो नहीं मौजूद है। और तभी एक शख्स पकड़ में आ जाता है जो कि ऑलरेडी इनके क्रिमिनल रिकॉर्ड में होता है। ये लोग उसे हथकड़ी लगाकर ले जाने लगते हैं थाने, मगर तभी वो अपनी फ्लेमिंग पावर को निकालकर उन पुलिस वालों को चकमा देकर वहां से भागने की कोशिश करता है कि तभी पुलिस वाले गार्डियंस को उतरवा लेते हैं। अब गार्डियंस जो है ये बेसिकली सुपर रोबोट्स हैं जिन्हें कि क्राइम को खत्म करने के लिए ही बनाया गया था और वो आते के साथ ही उसे गोलियों से उड़ा देते हैं। मीन वाइल एक बिल्डिंग में साइकी ड्रग के डेवलपमेंट का काम चल रहा था और ये टिप मिल चुकी होती है इन पुलिस वालों को, जिनके अंदर दो पुलिस वाले मौजूद होते हैं, एक का नाम होता है डेविस और एक का नाम होता है मार्क। अब ये मार्क हमारे वही फास्ट एंड फ्यूरियस से हान भैया हैं। अगर आप हान को जानते हो तो वेरी गुड, और अगर नहीं जानते हो तो फास्ट एंड फ्यूरियस सीरीज को देखना मत भूलिएगा। खैर coming back to the main story, इस वक्त ये लोग आए थे इस मास्टरमाइंड को ढूंढने के लिए जो कि लोगों को बिठाकर पैसों के बदले उनके स्पाइनल कॉर्ड में से वो सुपर ड्रग निकाल रहा था। मिशन पूरी तरीके से कामयाब हो जाता है और इन्हें प्रमोशन भी मिल जाता है। यही सीन शिफ्ट होता है कॉर्नर पर, जो कि अपनी मॉम को लेने के लिए पहुंचा था एक सुपर मार्केट में, क्योंकि वो वहां पर एक सेल्समैन की जॉब किया करती थी कि तभी वहां का मैनेजर उसकी मॉम को बुरा भला कहने लगता है कि ये काम भी तुमने नहीं किया, फलानी चीज भी उठाकर नहीं रखी, जिस पर कॉर्नर को गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि आखिर तुम अपनी से बड़ी उम्र की औरत के ऊपर ऐसे कैसे रौब झाड़ सकते हो। जिस पर मैनेजर कहता है कि वैसे भी तुम जैसे लोग ना काम के ना काज के ऊपर से दुश्मन अनाज के, एक तो मैंने तुम्हारी मॉम को जॉब दी, यही बड़ी बात है, अगर ज्यादा आनाकानी करोगे तो इस जॉब से भी हाथ धो बैठोगे। इस पर मैरी यानी कि कॉर्नर की मॉम को गुस्सा आ जाता है और वो अपने बेटे को भेज देती है कि यहाँ से चले जाओ वरना ये जॉब भी मेरी हाथ से निकल जाएगी, अभी हमें पैसों की जरूरत है। मजबूरी में ये दोनों घर पर आ जाते हैं। नेक्स्ट डे अगेन दिहाड़ी लगाने के लिए ये पहुंच जाता है लेबर्स की जगहों पर बैठकर इंतजार करने का कि भाई कोई भी कंस्ट्रक्शन साइट वाले लोग आए, इन्हें उठाकर ले जाएं, काम वगैरह दें तो दिहाड़ी का काम वगैरह हो जाए। अब यहाँ पर इनकी पावर्स के अकॉर्डिंग लोग इन्हें चूज करके ले जाया करते थे। किसी के अंदर फ्लेमिंग पावर है तो उनको फ्लेमेबल प्लेसेस पर यूज किया जाएगा, किसी के अंदर सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ है तो भारी भरकम चीजों को उठाने में उनका यूज कर लिया जाएगा। कि तभी एक रेड बस आकर के रुकती है और बोलती है कि मुझे क्लास टू का इलेक्ट्रिक पर्सन चाहिए। अब यहाँ पर मैं आपको क्लासेस भी डिफाइन कर देता हूँ। क्लास वन जो कि अपनी पावर्स को बेसिक लेवल पर यूज कर पाते हैं, क्लास टू जो थोड़ा एडवांस होते हैं, इसी तरीके से थ्री, फोर और फाइव जो क्लास फाइव के होते हैं वो बहुत ही ज्यादा एडवांस्ड होते हैं। इनकी सुपर पावर खुद को, इनके आसपास के लोगों को, इनफैक्ट पूरी की पूरी सोसाइटी को भी नुकसान पहुंचा सकती है। तो इस वक्त कॉर्नर को ये बात पता नहीं थी कि वो एक क्लास फाइव इलेक्ट्रिक मैन है, तो इनको तो ओनली क्लास टू चाहिए था। तो कॉर्नर कहता है कि मैं बस एक इलेक्ट्रिक मैन हूँ और आप जो भी काम बोलोगे मैं कर दूंगा। उसका फ्रेंड ट्रेविस उसे मना भी करता है कि इस गाड़ी में मत जाओ, ये बुरे लोग हैं, चोरी चकारी करते हैं। मगर इस वक्त कॉर्नर को पैसों की जरूरत थी और वो इनके साथ में निकल जाता है। फिर ये लोग पहुंचते हैं एक फैक्ट्री में जहां पर हाइड्रोक्लोराइड नाम का एक लिक्विड पड़ा होता है। काफी सारे गैलन्स के ड्रम वगैरह पड़े होते हैं यहाँ पर। तो इनका फर्स्ट बैरियर था इलेक्ट्रिक वेव वाला दरवाजा, जिसके अंदर दस हजार वोल्ट की इलेक्ट्रिसिटी बह रही थी। तो गैरेट जो कि इनका लीडर होता है कहता है कि इलेक्ट्रिक मैन, वक्त आ चला है अपनी पावर्स को दिखाने का। जैसे ही कॉर्नर उस दरवाजे को छूता है तो बताता है कि इसमें तो बहुत ज्यादा ही इलेक्ट्रिसिटी है, मैं इसे हैंडल नहीं कर पाऊंगा। जिस पर गैरेट कहता है कि अगर काम नहीं तो पैसा नहीं। मगर इस वक्त कॉर्नर को पैसों की बहुत जरूरत थी और वो अपने फुल पोटेंशियल को यूज करके दस हजार वोल्ट को भी पिघाल कर उस दरवाजे को तोड़ देता है और ये लोग उन ड्रम्स को आसानी से चुरा लेते हैं। अब इनके अंदर दो तीन लोग और भी होते हैं। एक के अंदर सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ होती है जो कि सामान को आराम से उठा वगैरह सकता था, एक के अंदर लावा जैसी चीजों को पिघाल देने वाली पावर भी थी। तो कुल मिलाकर चोरी बड़ी आराम से हो जाती है और जैसे ही लोग भागने लगते हैं कि तभी ऊपर से ड्रोन इन पर नजर बनाए रखे थे, लेकिन ये लोग काफी चालाक थे। ये जाकर एक गैरेज में अपनी रेड कलर की बस का कलर व्हाइट कर लेते हैं और बड़ी आसानी से ड्रोन की नजरों से बचकर उस प्लेस से निकल जाते हैं। और फिर माल की डिलीवरी करने के लिए ये लोग पहुंचते हैं क्लब में, जहां गैरेट की मुलाकात उसके बॉस मार्कस से होती है। मगर इस वक्त मार्कस भी अपने एक ऊपर बड़े बॉस के साथ में बैठा था। इन्होंने कुछ ड्रग यानी कि साइकी एक बड़े अमाउंट में डिलीवर करने के बारे में बोला था, मगर टाइम पर डिलीवरी ना होने की वजह से सबसे बड़ा सीनियर बॉस बहुत ज्यादा गुस्से में था और वो मार्कस को जान से मारने की धमकी देता है अगर दो महीनों में उसने उसका साइकी ड्रग लाकर नहीं दिया तो। बड़े बॉस के चले जाने के बाद में मार्कस और गैरेट के बीच में बातचीत होती है, जहां गैरेट बताता है कि आज हमें एक ऐसा लड़का मिला है जो कि ऑलमोस्ट क्लास फाइव का इलेक्ट्रिक मैन है। अगर हमारे फ्यूचर प्रोजेक्ट्स में इसने हाथ बटा दिया तो हम मालामाल हो जाएंगे। मार्कस कहता है कि इसे जल्द से जल्द तैयार करो। अब यहाँ पर मार्कस के पास में पावर थी टेलीपैथी की, यानी कि वो किसी का भी माइंड रीड कर सकता था। हिंदी में कहते हैं मन भेदक। अगर आपने मेरी latest uploaded fantastic beast and the crimes of Grindelwald देखी होगी तो उसमें भी एक मन भेदक क्वीनी नाम की एक शख्स थी जो कि लोगों के दिमाग पढ़कर अच्छे या बुरे ख्यालों के बारे में जान सकती थी। इसी के साथ एक लड़की और होती है निया। अब इसके अंदर भी एक बहुत ज्यादा खास पावर है, लेकिन वो इस मोमेंट पर बताई नहीं जाती, वो मैं आपको कहानी में आगे बताऊंगा। घर आकर अपने ढेर सारे कमाए गए पैसों को वो साइड में रख देता है और मॉम से कहता है कि अब जल्द ही हम अमीर होने वाले हैं और ऊपर से मैं आपका इलाज भी जल्दी करवा दूंगा, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा। मीनवाइल सीन शिफ्ट होता है निया की तरफ, जो कि अपने ड्रग्स की डोज खत्म हो जाने की वजह से मार्कस के पास आती है और कहती है कि मुझे मेरा डोज दे दो। मार्कस उसके साथ जबरदस्ती करता है, मगर फिर भी निया उसकी बात मानकर जबरदस्ती करवा भी लेती है और ऊपर से ड्रग लेकर उसी के वहीं पर रहती है। अब इसके पीछे भी एक स्टोरी है, वो मैं आपको कहानी में आगे बताऊंगा। सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट डे और अगेन ये लोग दिहाड़ी करने के लिए इंतजार करते हैं कि कोई आकर इन्हें काम पर ले जाएगा, कि तभी एक कॉन्ट्रैक्टर यानी कि ठेकेदार की गाड़ी आकर के रुकती है और कहता है वो कि मुझे दो इलेक्ट्रिक और दो सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ वाले लोग चाहिए। कि तभी पीछे से गैरेट भी आता है। ट्रेविस कॉर्नर को कहता है कि बुरे लोगों के साथ मत जाओ, पैसा कम मिलेगा मगर ईमानदारी की रोटी खाओगे। लेकिन इस वक्त कॉर्नर को पैसों की ज्यादा जरूरत थी और वो गैरेट के साथ में निकल जाता है। तो ये लोग पहुंचते हैं एक रेस्टोरेंट में लंच करने के लिए, जहां पर गैरेट बताता है कि हम लोग एक बैंक में डाका डालने वाले हैं और वहां के वॉल्ट को खराब करने के लिए एक इलेक्ट्रिक मैन की जरूरत पड़ेगी जो कि तुम होगे। जिस पर कॉर्नर कहता है कि मेरे पास इतनी ताकत नहीं कि मैं उस वॉल्ट को पूरी तरीके से नष्ट कर पाऊं। जिस पर गैरेट कहता है कि तुम पर थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी और फिर वो उसे ट्रेन करना स्टार्ट करता है, जैसे कि हवा में उड़ते बल्ब्स को जला कर रखना और फिर ज्यादा पावर के साथ उन्हें एक बार में ही फोड़ देना, अपनी पावर्स को चैनलाइज करके एक ही पॉइंट पर बहुत बड़ा ब्लास्ट करवाना। तो इस तरीके की कुछ दिनों की प्रैक्टिस के बाद में अब कॉर्नर अपनी ताकतों को ढंग से इस्तेमाल करना सीख चुका था। जिसके बाद गैरेट उसे अपने एक दुश्मन के पास लेकर जाता है, वो भी क्लास फाइव का इलेक्ट्रिक मैन था। हर बार वो उसके काम में अड़ंगा अड़ाया करता था, मगर अब गैरेट के पास में था कॉर्नर, जो कि अपने बॉस को बचाने के लिए उस दूसरे वाले क्लास फाइव इलेक्ट्रिक मैन से भिड़ जाता है, इनफैक्ट जीत भी जाता है। यहाँ पर हम कॉर्नर की मॉम मैरी की खराब हालत को देख पाते हैं, जो कि दिन ब दिन बद से बदतर होती जा रही थी। और जब कचरा फेंकने के लिए कॉर्नर घर के बाहर आता है तो हम देख पाते हैं डेविस और मार्क को, जो कि उस पर नजर बनाए रखे थे और उन्हें यह भी पता था कि ये लड़का मजबूरी में है, चोरों के साथ काम कर रहा है, क्लास फाइव का इलेक्ट्रिक मैन है और अब धीरे धीरे करके अपनी पावर को एनहेंस्ड करता जा रहा है। मगर इसे सही यानी कि पुलिस वालों के साथ होना चाहिए, ना कि गलत लोगों के साथ जो कि चोरी की प्लानिंग बनाकर शहर को नुकसान पहुंचाने वाले हैं। और फिर वो दिन आता है जिस दिन ये लोग चोरी करने वाले होते हैं। ये लोग अपने प्लान में ऑलमोस्ट कामयाब होने वाले थे। वॉल्ट को पूरी तरीके से नेस्तनाबूद कर देते हैं, यानी कि उसका इलेक्ट्रिक सिस्टम बेकार कर देते हैं, लोगों की गन्स वगैरह तोड़ देते हैं। लेकिन जब अंदर घुसते हैं तो ये पता चलता है इन्हें कि जो पांच लाख डॉलर्स इस बैंक में होने चाहिए थे वो तो एक दिन पहले ही शिफ्ट कर दिए गए थे और सिर्फ कुछ एक हजार, पांच छह हजार डॉलर्स ही इनके हाथ में आते हैं। मगर अब तो पुलिस भी इनके पीछे पड़ चुकी थी, ड्रोन्स इनके सर पर मंडरा रहे थे और अब इन्हें पुलिस थाने भेजा ही जाने वाला था कि तभी गैरेट कहता है कि कॉर्नर अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल करो और इन्हें खत्म कर दो। पहले कॉर्नर को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर मैं क्या करूं, मगर जब उसे ये मालूम चलता है कि अगर पुलिस में भेज दिया गया तो फिर उसकी मॉम का ध्यान कौन रखेगा, और वो अपनी फुल पोटेंशियल से एक बहुत बड़ा बिजली का धमाका करता है जिससे कि ड्रोन और गार्डियंस दोनों ही खराब हो जाते हैं। फिर गैरेट आता है मार्कस के पास और बताता है कि तुमने कहा था कि बैंक में चोरी करो, मगर तुमने ये क्यों नहीं बताया कि हर हफ्ते वो बैंक खाली हो जाया करता है। अगर तुमने ये बात हमें पहले बता दी होती तो हम इतना रिस्क नहीं लेते। इस बार पैसे कम आए हैं, हमें पैसों को जुगाड़ करने के लिए थोड़े दिन और चाहिए। जिस पर मार्कस कहता है कि ना तो वक्त मेरे पास है और ना ही तेरे पास। अगर मेरे बॉस को पता चला कि उसका पैसा उस तक नहीं पहुंचा तो वो तुझे, मुझे और इनफैक्ट पूरी की पूरी टीम को खत्म कर देगा। मीनवाइल हम कॉर्नर और निया को देख पाते हैं। इस वक्त कॉर्नर के हाथ पर एक जख्म लग चुका होता है तो निया कहती है कि मैं इसे ठीक कर सकती हूँ और वो अपनी सुपर पावर्स के थ्रू उसे ठीक भी कर देती है, जहां पर कॉर्नर को पता चलता है कि वो एक हीलर है, यानी कि लोगों के जख्मों को भर देती है। तो कॉर्नर का कहना था कि आखिर तुम मार्कस जैसे बुरे शख्स के पास क्या कर रही हो, जिस पर वो बताती है कि उसके कुछ कर्ज हैं मेरे और मेरे पिताजी पर, और यही रीजन है कि मैं अब भी उसके साथ काम कर रही हूँ। जब मार्कस घर पहुंचता है तो उसकी मॉम को उसके ड्रॉर में पड़े पैसे दिख जाते हैं जो कि वो इतने दिनों से चोरी चकारी करके जमा कर रहा था। मॉम कहती है कि आखिर तुम्हारे पास ये पैसा कहाँ से आया, तुमने मुझे सच क्यों नहीं बताया। कॉर्नर कहता है कि मॉम मुझे आपके इलाज के लिए पैसे जुटाने थे, अगर मैं आपको सच बता देता तो शायद आप मुझे काम कभी करने नहीं देती और आपका इलाज कभी होता नहीं और आप मुझे छोड़कर चले जाते। खैर सिचुएशन काफी आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी थी, मॉम का पारा बढ़ चुका था और देखते ही देखते चीजें ठंडी होने लगी थी। हाथ में जो ग्लास, इनफैक्ट उसमें जो पानी भी पड़ा था वो भी जमकर टूट जाता है, जिस पर कॉर्नर को फटाफट से अपनी मॉम को हॉस्पिटल में एडमिट करवाना पड़ता है, जिस पर डॉक्टर कहते हैं कि इनका जल्द से जल्द इलाज करना पड़ेगा और अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये मर भी सकती हैं, इलाज के लिए तुम्हें दस हजार डॉलर्स लाने होंगे। कि तभी बाहर आते वक्त डेविस और मार्क उसे रोक लेते हैं और कहते हैं कि हम जानते हैं कि तुम चोरों के साथ काम कर रहे हो, हमारे पास तुम्हारी फुटेज भी है, मगर उस फुटेज में कॉर्नर का फेस कुछ खासा साफ दिख नहीं रहा था। तो जिस पर कॉर्नर कहता है कि ये शायद कोई और इंसान भी हो सकता है, मैं नहीं हूँ, तुम गलत इंसान पर शक कर रहे हो। और जब डेविस और मार्क के बीच में एक बड़े साइकी को जलाने के मिशन के बारे में बातचीत हो रही थी तो ये सारी बातें कॉर्नर सुन लेता है और जाकर ये बात गैरेट और मार्कस को बताता है कि ये लोग एक बहुत बड़े अमाउंट यानी कि ऑलमोस्ट 40 करोड़ डॉलर्स का साइकी जलाने वाले हैं। तो जिस दिन ये लोग उसे जलाएंगे, अगर उसके एक दिन पहले हम उसे चुरा लें तो फिर मालामाल भी हो सकते हैं, तुम्हारा भी काम हो जाएगा, मगर उसके बदले मुझे सिर्फ निया चाहिए। खैर पहले मार्कस इस बात को नहीं मानता, लेकिन जब उसे 40 करोड़ का अमाउंट सुनाई पड़ता है तो वो भी इसके लिए राजी हो जाता है। जिसके बाद नेक्स्ट डे से ये लोग अपनी अपनी प्लानिंग लगाने लगते हैं, यानी कि सुपर ह्यूमन पावर्स वाले लोग रास्ता रोकेंगे, माइंड कंट्रोल वाले लोग उन्हें मैनिपुलेट करेंगे, लावा और फ्लेमेबल पावर वाले लोग पुलिस की गाड़ी में छेद करके सामान को बाहर निकालेंगे और अगर गार्डियंस या फिर दूसरे पुलिस वालों का हमला हो जाता है तो इलेक्ट्रिक मैन उसे शॉक देकर के रोकेगा। और अब फुल प्लानिंग के बाद में वो दिन आ चुका होता है जिस दिन ये लोग 40 करोड़ के साइकी यानी कि ड्रग को नष्ट करने के लिए एक प्लेस पर जाने लगते हैं। And as per the plan पूरी की पूरी टीम यानी कि गैरेट की टीम यहाँ पर उनका इंतजार कर रही थी और फिर सबसे पहले इनका रास्ता रोका जाता है। आगे से एक और ट्रक आकर इन्हें जाने नहीं देता। ऊपर से कॉर्नर अपनी इलेक्ट्रिक पावर से ड्रोन और गार्डियंस को खराब कर देता है और ये लोग ड्रग्स चुराने में कामयाब हो जाते हैं कि तभी मार्कस के लोग गैरेट के लोगों को जान से मार देते हैं, जो कि प्लान में बिल्कुल भी नहीं था। इनफैक्ट चार पुलिस वालों को भी गोली लग जाती है। तो यहाँ पर गैरेट को समझ में आता है कि मार्कस ने उसे धोखा दिया और ये बात अब तो उनके पुलिस कमिश्नर तक भी जा चुकी थी कि जब वो इलेक्ट्रिक मैन तुम्हारी कस्टडी में था तो तुमने उसे रोका क्यों नहीं, जाने क्यों दिया। जहां पर मार्क कहता है कि हमारे पास पुख्ता सबूत नहीं थे किसी को भी जेल में ठूस देने के लिए, मगर आप टेंशन मत लीजिए, हम पूरी कोशिश करेंगे और उसे जल्द से जल्द जेल में डाल देंगे। मीनवाइल कॉर्नर पहुंचा होता है हॉस्पिटल में अपनी मॉम के पास और बताता है कि मैं पैसों का जुगाड़ कर रहा हूँ, हालांकि मैं अभी तक कामयाब हुआ तो नहीं हूँ, मगर जल्दी हो जाऊंगा और आपका इलाज भी जल्दी से हो जाएगा। और फिर वो जाकर रात में मिलता है मार्क से और कहता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक प्लान है। अब ये प्लान क्या है वो हमें नेक्स्ट डे मालूम चलता है। तो यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट डे और मार्कस के अड्डे पर पहुंच चुकी होती है पुलिस।
इनके बीच में खूब मारामारी होती है और इस ड्रग्स को चुराने के पीछे बहुत सारे लोग मारे भी जाते हैं कि तभी आमना सामना हो जाता है मार्कस के बॉडीगार्ड और गैरेट के बीच में। बॉडीगार्ड के अंदर ये ताकत थी कि कोई भी गोली वगैरह उस पर चलेगी तो असर नहीं होगा, एक तरीके से राइनो की मोटी चमड़ी जैसी उसमें ताकत थी। मगर चालाकी से गैरेट उसकी आंख में एक पेचकस घुसेड़ देता है जो कि लोहे का होता है और तभी कॉर्नर उसमें बिजली की धार मारता है ताकि उसका दिमाग और उसकी नसें वगैरह पूरी तरीके से फट जाए। खैर, आधा माल पुलिस ले जा चुकी थी और आधा जो माल बचता है वो गैरेट लेकर जाने लगता है। मगर जैसा कि उसने कॉर्नर के साथ वादा किया था कि अगर मार्कस मेरे रास्ते से हट जाएगा तो निया होगी तुम्हारी। अब वो निया को अपनी मॉम के पास ले जाकर अपनी मॉम को ठीक करवाना चाहता था, लेकिन निया कहती है कि मैं हीलर तो हूँ मगर सामने वाले को ठीक करने के चक्कर में उसके घाव मेरे अंदर आ जाते हैं। तो वो अपना हाथ भी दिखाती है। तो हम वो सीन इससे रिलेट कर सकते हैं कि जिस दिन कॉर्नर का हाथ कट हुआ था तो वो जो कट का निशान है निया ने जब ठीक किया था तो कॉर्नर का निशान निया में आ चुका था। यानी कि अब अगर वो उसकी मॉम को ठीक करेगी तो मॉम की जो बीमारी है वो निया को लग जाएगी। तो एक तरफ से निया मना करने लगती है कि वो उसके साथ नहीं जाएगी, मॉम को ठीक नहीं करेगी, लेकिन अब मजबूरी में कॉर्नर को उसे गन पॉइंट पर लेकर हॉस्पिटल ले जाना पड़ता है, जिसके बाद वो उसकी मॉम को ठीक करने लगती है, मगर साथ ही साथ उसकी खुद की भी जान जाने लगती है। अब कॉर्नर एक बुरा इंसान नहीं था और वो जानता था कि अब मॉम की एज भी हो चुकी है, इसलिए वो निया को ही बीच में ऐसा करते हुए रोक देता है और ये प्रोसेस जो कि ऑलमोस्ट डन होने वाला था मगर बीच में रुक जाने की वजह से उसकी मॉम की वहीं पर डेथ हो जाती है। कॉर्नर पूरी तरीके से टूट चुका था, जिसके बाद वो निया को गाड़ी के टैंक फुल करवाकर उसकी जिंदगी अपने हिसाब से जीने के लिए भेज देता है और अपने आप को पुलिस में सरेंडर करवा देता है। और अब जो आधा साइकी का माल यानी कि जो 20 करोड़ का माल पुलिस ने वापस से बचा लिया था, इसके बदले डेविस और मार्क को मिल जाता है प्रमोशन। वहीं अब मार्कस की जगह मिल चुकी होती है गैरेट को, क्योंकि अब साइकी का आगे का बिजनेस वही रन करेगा। यही मूवी के एंड सीन में हम ये भी देख पाते हैं कि निया जाकर अपने फादर से भी मिलती है, क्योंकि वो अपने फादर की वजह से ही मार्कस के पास काम कर रही थी। और वहीं हम कॉर्नर को देख पाते हैं जो कि अपनी मॉम की कब्र पर आकर कहता है कि शायद कुछ दिन मैं आपसे मिल नहीं पाऊंगा। तो बेसिकली वो जाता है सरेंडर करने के लिए ताकि अब उसके थ्रू कोई और गड़बड़ घोटाला ना हो और शहर शांति से जी सके। और इसी के साथ ये फर्स्ट पार्ट यहीं पर खत्म होता है। इसका सेकंड पार्ट हम जल्दी कोशिश करेंगे आप तक लाने के लिए। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक comment शेयर करते हुए जरूर जाइएगा और अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो, तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ हमारा एक और चैनल Bollywood Movie Explainer जिस पर ऑलमोस्ट एक लाख सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं, तो प्लीज उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपका सपोर्ट ही हमारे लिए सब कुछ है। And thank you so much guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।